बहुत टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है ये, और आप इस तरह की रेसिपी आप ज़रूर बनाएं। आप एक बार बनाएंगे तो आपको बार बार खाने का मन करेगा। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल लेंगे और उसमें दो कप बेसन डालेंगे। अब यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्च इस तरह से काट करके लेंगे और एक प्याज और कुछ धनिया की पत्ती, और अब इन सबको इसमें डाल देंगे। धनिया की पत्ती थोड़ी ज़्यादा लें, इसका फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया आता है। और अब यहाँ पर एक बड़े चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच ऑरिगेनो लेंगे और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। अब इन सबको मिला लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका फाइन घोल तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसमें कुछ और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, जैसे कि शिमला मिर्च, गाजर। आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो वो आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। ये देखिए घोल की कंसिस्टेंसी, बिल्कुल ऐसा ही घोल हमें चाहिए। अब इसे कुछ देर रेस्ट करने देंगे। अब देखिए घोल दस मिनट हो गया है, तब इसे हम चेक कर लेते हैं। ये घोल बिल्कुल रेडी है। अब एक तवे को हीट करेंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। एक कप बैटर डालेंगे इसमें और इस तरह से फैला लेंगे। ऊपर से जब ये ड्राई होने लगे तब इस तरह से हमें किनारे से उठाते हुए मोड़ते जाना है। बिल्कुल ऑमलेट का शेप देना है इसे, और इसका टेस्ट ऑमलेट के जैसा ही लगता है। ये देखिए दोनों तरफ से इसे पलट के इसे दोनों साइड से सेक लेंगे, हल्का सुनहरा होने देंगे, उसके बाद इसे निकाल लेंगे।
ये लीजिए, बनकर रेडी है। तो अब दूसरा भी इसी तरह से बना लेंगे। बस थोड़ा सा ऑयल डालना है और एक कप इसमें बैटर डालेंगे और इसी तरह से अलटते पलटते इसे गोल्डन होने तक सेकना है। ये लीजिए, दूसरी भी बनकर रेडी है। कम समय में बनने वाली इंस्टेंट रेसिपी, बहुत जल्दी बनती है, बहुत टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है ये। और आप इस तरह की रेसिपी आप ज़रूर बनाएं। आप एक बार बनाएंगे तो आपको बार बार खाने का मन करेगा। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें।
आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।